नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कशन करने वाले हैं आर पावर स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पर आज के थ्री आवर चार्ट की। तो देखिए, जैसे ही स्टॉक को अगर हम देखते हैं, ग्यारह रुपये पैंतालीस पैसे के करीब ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। अगर बात करते हैं हमारे सपोर्ट की, तो देखिए अभी भी हमारा जो सपोर्ट है वो बरकरार है ग्यारह रुपये ग्यारह पैसे का। तो इस सपोर्ट पर बिल्कुल अभी भी नज़रें बनाकर चलनी है दोस्तों। अगर यहाँ से तेज़ी बरकरार रहती है तो आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में नेक्स्ट टारगेट, जैसे कि हमने बताया था, बारह रुपये पचास पैसे का टारगेट रहने वाला है। जल्द ही ये टारगेट स्टॉक अचीव करेगा अगर यही तेज़ी बरकरार रहती है। लेकिन दोस्तों सपोर्ट्स का भी खासा ध्यान रखना है क्योंकि गिरावट भी देखने को मिल सकती है। अभी इन लेवल्स पर फ्रेश बाइंग को अवॉइड करना है, वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाएं। जैसे ही बाइंग का शानदार मौका बनता है हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। लेकिन आपके पोर्टफोलियो में अगर पहले से ही आर पावर शामिल है, होल्ड करके रख सकते हैं, लेकिन फ्रेश बाइंग को आपको अवॉइड करना चाहिए। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।